क्या मोर के पंक भी बूर्डे होने की वड़े से इंसान के बालों की तरह सफेद हो जाते हैं? अगर ऐसा नहीं है, तो आकिर क्यों मोर सफेद होते हैं? अगर आप सोच रहे हो कि कोई और नसल हो सकती है तो आप गलत हो दुनिया में मोर की तीन स्पेशिस पाई जाती है उपर फ्लैश हो रही लिंक पर जाकर आप देख सकते हो जिसमें हमने मोर की पूरी जिंदगी के बारे में बताया है सफेद मोर इतने रेयर होते है कि 30,000 में से एक ही पैदा होता है तो आखिर क्यों दुनिया में सफेद मोर होते है मोर के सफेद पंक मूडे होने की वज़े से नहीं बलकि दो वज़े से होते है एक है लुसेस्टिक और दूसरा है अलबाइनो अलबाइनो यानि मिलेनन की कॉंटिटी कम होने ये मिलेदिन ना होनी की वज़े से होता है अगर आपने हमारा black panther वाला وीडियो देखा होंगा तो आप जांते होंगे कि कैसे मिलेदिन की quantity जादा होने की वज़े से एक leopard काला हो जाता है वैबसे ही जब मिलेदिन की quantity कम होती है तो more सफिद हो जाता है दूसरा है लिूसिजम जो कि जैनेटिक म्यूटेशन की वज़े से होता है ये सरिफ इंडेन पिकॉक के साथ ही होता है और ये पिकॉक पैदाईश के टाइम सफेद नहीं होते बलकि इनके पंक पीले होते है और टाइम के साथ ये सफेद होना शिरू हो जाते है तो क्या इनके लिए सफेद होना फाइदे मन्द है या बुरा मोर के लिए तो बुरा ही है क्योंकि इन्हे युमन पकड़ लेते है और बेज भी देते है जी हाँ, मार्किट में बहुत महेंगे बिखते है इनके कीमत 1500 डॉलर तक होती है जबकि दूसरे मोर 50 या 60 डॉलर से जादा नहीं बिखते